हेलो गुड मॉर्निंग, मैं Mukesh, YouTube channel maths with Mukesh में आज आपको पढ़ाऊंगा कोण समद्विभाजक पार्ट टू। जैसा कि पार्ट फर्स्ट ANGLE BISECTOR आ चुका आ चुका है और आपने देख लिया होगा, उसमें मैंने पाँच पॉइंट पढ़ाए हैं। वैसे ही इसमें मैं आपको छः पॉइंट पढ़ाऊंगा। वो छः पॉइंट कौन-कौन से होंगे वो आपको वीडियो पूरा देखोगे तो ही समझ में आएगा। उसमें से एक भी पॉइंट मिस मत करना, नहीं तो एग्जाम में एक क्वेश्चन गलत हो जाएगा। उस छः के छः पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, उस छः से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं अपन कोण समद्विभाजक ANGLE BISECTOR, जिसमें अपन का पहला पार्ट होगा। पहला जो पॉइंट है वो होगा कि, और साथ-साथ में आप उतारते रहिए, मैं नोट्स फॉर्म में ही आपको लिखवा रहा हूँ। अंतर्वृत्त की त्रिज्या, रेडियस ऑफ इन सर्कल। ये radius of in circle proof भी बताऊंगा मैं, इसका प्रूफ कैसे आएगा। तो देखिए, कोई ट्रायंगल इस प्रकार से है अपने पास में, ए बी और सी, जहां से ए का ANGLE BISECTOR, बी का बाई, बी का ANGLE BISECTOR और सी का ANGLE BISECTOR जहां पर भी मिलते हैं हम उसको आई से डिनोट करते हैं और इसी को अपन बोलते हैं इन सेंटर, यानी अंत केंद्र। क्या बताया मैंने, ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसमें ए का ANGLE BISECTOR, बी का ANGLE BISECTOR, सी का ANGLE BISECTOR जिस पॉइंट पर मिलते हैं वो क्या कहलाता है, इन सेंटर, अंत केंद्र। तो इस केंद्र को, इस, इस पॉइंट को मैं एक सेंटर मानकर एक ऐसा सर्कल बनाना चाह रहा हूँ, ये वाला, जो कि सब इस सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर हो। इस पॉइंट को सेंट, इस पॉइंट को सेंटर मानकर, ये जो है इस पॉइंट को सेंटर मानकर मैं ऐसा सर्कल ड्रॉ करना चाह रहा हूँ जो कि इस पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पर हो। अब वो इक्वल डिस्टेंस पर कैसा होगा, क्योंकि ये सर्कल मैंने ड्रॉ किया है तो इसकी कुछ ना कुछ तो रेडियस होगी और रेडियस आपको पता है इक्वल होती है। तो जैसे यहाँ से देखिए, ये वाली रेडियस आर है, ये वाली रेडियस आर है और ये वाली रेडियस आर है, तो तीनों ही इक्वल डिस्टेंस पर होगा। तो जो अंतर्वृत्त की त्रिज्या, अंतर्वृत्त की त्रिज्या इन रेडियस, अंतर्वृत्त की त्रिज्या इन रेडियस बोलते हैं इसको, जो होगा उसका जो फॉर्मूला होगा, यहाँ से अच्छा क्वेश्चन आता है, एनटीपीसी में भी पूछा हुआ है और सीजीएल में तो हर साल आता है। तो देखिए इसका जो फॉर्मूला होगा वो होगा, इसको स्मॉल are से लिखते हैं, तो स्मॉल are इस पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल डेल्टा से डिनोट करते हैं जिसको, और इस पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल अपॉन इसका त्रिभुज का सेमी पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर को एस से डिनोट करते हैं। ये इसका फॉर्मूला होगा। इसको आप याद करना है, नोट करना है, अच्छे से नोट करना है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत एग्जाम में ये पूछा जाता है। ये जो होता है ये होता है त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। ये जो होता है त्रिभुज ए बी सी का अर्ध परिमाप, इसको बोलते हैं सेमी पेरीमीटर। ठीक है, जिसको डेल्टा से डिनोट करते हैं वो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल होगा, और ए एस से डिनोट करते हैं वो त्रिभुज ए बी सी का क्या होगा, अर्ध परिमाप। एस को क्या लिखते हैं, एस को लिखते हैं अपन A plus B plus C upon two, ये होता है एस। अब फॉर्मूले आपको मैंने समझा दिया, अब अपना काम है कि ये आया कैसे, तो ध्यान से देखने की कोशिश करना, बिल्कुल बेसिक से प्रूफ बताऊंगा, आपको आसानी से समझ में आएगा। जो भी ये वीडियो देख रहा है बच्चा या स्टूडेंट्स, उसको आसानी से समझ में आएगा। तो अपन देखिए प्रूव करने की कोशिश करते हैं, प्रूव कैसे होगा ध्यान रखिए। देखिए इस साइड नोट कर लिया होगा, तो इस साइड देखिए कैसे इसका प्रूव होगा। देखिए ध्यान रखिए, ये एक ट्रायंगल है, ए बी और सी। ए के सामने ए होती है, बी के सामने बी और सी के सामने सी, ये तीनों इस ट्रायंगल की साइड है। ठीक है, यहाँ का ANGLE BISECTOR, यहाँ, यहाँ का ANGLE BISECTOR और यहाँ का ANGLE BISECTOR जहाँ मिलते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, इन सेंटर। जैसा कि आपको पता है, ये वाला मैंने यहाँ से एक सर्कल ड्रॉ किया था, तो ये वाली रेडियस आर थी, ये वाली रेडियस आर थी, ये वाली रेडियस आर थी।
अब आप बताइए, मैं सबसे पहले ये वाला ट्रायंगल ले रहा हूँ, कौन सा? ए आई बी। कौन सा? ए आई बी। इसका प्रूफ कैसे होगा वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। त्रिभुज सबसे पहले किसका लेंगे? ए आई और बी का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ त्रिभुज ए आई बी। फिर देखिए, फिर दूसरा वाला देखिए, मैं अलग-अलग मार्कर से इसलिए ही बता रहा हूँ ताकि आपको जल्दी से समझ में आएगा। फिर देखिए ये वाला अपना कौन सा होगा? बी आई सी का क्षेत्रफल, प्लस करना है बी आई सी, फिर प्लस करोगे ब्लैक मार्कर से ये वाला एरिया ए आई सी का, किसका? Area of A I C किसके इक्वल आएगा? ये देखिए पहला यहाँ आ गया, दूसरा, तीसरा, ये तीनों मिलकर किसका एरिया पूरा फॉर्म बना रहे? तो सर बताएंगे ए बी और सी पूरा मिलकर किसका एरिया बना? Area of triangle A B C. अब देखिए आपने त्रिभुज का फॉर्मूला पढ़ा होगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है? एक बटा दो बेस इंटू हाइट, यही होता है। यहाँ देखिए सबसे पहले मैं देखिए ए आई बी में, ए आई बी में देखिए, ए आई बी में हाइट कौन सी है सर? Are. Base कौन सा है सर? सी। तो इसको क्या लिखेंगे सर? एक बटा दो बेस इंटू हाइट। फिर दूसरे में देखिए, दूसरे वाले में क्या लिखोगे? बी आई सी में ये हाइट ये बेस, एक बटा दो ये बेस इंटू हाइट। फिर आप क्या लिखोगे तीसरे वाले में ए आई सी में एक बटा दो बेस कितना है बी इंटू are, और एरिया ऑफ त्रिभुज को किससे लिखेंगे? डेल्टा से, डेल्टा से अपन डिनोट कर देंगे। समझ में आ रहा है? हाँ ना कुछ तो बोलिए, नहीं आ रहा है तो भी ना बोलिए, समझ में आ रहा है तो भी हाँ बोलिए, ताकि मुझे पता तो लगे समझ में आ रहा है तो मैं और ज़्यादा अच्छे से समझाऊं। बाकी आपको समझ में आ रहा होगा, यहाँ तक मैंने समझा है, कोई प्रॉब्लम? ठीक है। तो अब देखिए एक बटा दो, एक बटा दो सभी में आ रहा है, आर भी सभी में आ रहा है। मैं क्या करता हूँ, आर कॉमन ले लेता हूँ, ये मैंने आर कॉमन ले लिया। यहाँ कितना आया सर? एक बटा दो सी बचा, यहाँ कितना बचा? एक बटा दो ए बचा, यहाँ कितना बचा? एक बटा दो बी बचा। ये कितना हुआ? डेल्टा। ये आर, ये कितना हुआ सर? सी बाय दो, ए अपॉन टू और बी अपॉन टू, ये डेल्टा आर। तीनों को देखिए सभी नीचे दो दो है, दो एलसीएम आ जाएगा, तो ये कितना हो गया? C plus A plus B delta. इसको अरेंज करके लिख दो, A plus B plus C upon two, ये डेल। ये क्या होता है? ये होता है सर एस, एस होता है तो इन रेडियस की फॉर्मूला आ गया R is equal to del upon S, जो कि डेल क्या है त्रिभुज का क्षेत्रफल, एस क्या है त्रिभुज का अर्ध परिमाप। ठीक है, आपको क्वेश्चन ऐसे मिल सकता है, ये देखिए, यदि डेल बराबर 25 है और सेमी पेरीमीटर मान लो सेमी पेरीमीटर इसका 14 है, तो इन रेडियस क्या होगी? इन रेडियस होगी four twenty five upon fourteen. ठीक है, ऐसे ऐसे इसमें क्वेश्चन मिल सकते हैं। तो जल्दी से इसको नोट कीजिए और अपन अपने नेक्स्ट पॉइंट सेकंड की ओर बढ़ते हैं। होप ये आपको अच्छे से समझ में आएगा होगा। आपके देखिए कोई भी आप एग्जाम दीजिए उसमें इस टॉपिक से बाहर एक भी क्वेश्चन अगर आया तो वो आप कर लोगे, बाहर भी नहीं आ सकता, इतना मैं आपको डीप लेवल से पढ़ा दूंगा। ठीक है, अपन अपन पढ़ते हैं कि सर इन रेडियस तो पढ़ ली, अब अपन दूसरा पॉइंट पढ़ते हैं कि सर समकोण त्रिभुज में समकोण त्रिभुज में अंतःवृत्त की त्रिज्या। इंग्लिश में बोल देता हूँ आपको कि इन रेडियस जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होगी। क्या राइट एंगल ट्रायंगल में इन रेडियस के फॉर्मूला अपन इन रेडियस में अपन जैसे मान लो ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये राइट एंगल है, ये 90 डिग्री है, ये ए है, ये बी, ये सी। तो इसमें अपन एक इन रेडियस ड्रॉ कर एक सर्कल में बना रहा हूँ ये वाला। तो इस सर्कल की, इस सर्कल की जो रेडियस होगी वो क्या होगी वो आपको बतानी है। ठीक है, वो कैसे ज्ञात करेंगे, तो ए के सामने ए, बी के सामने बी, सी के सामने सी। तो पहले मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ। इसका जो फॉर्मूला होगा इन रेडियस ज्ञात करने का, जो अंतर्वृत्त की त्रिज्या होगी समकोण त्रिभुज राइट एंगल में, हाँ ये ध्यान रखना, वो किसी भी वो किसी भी त्रिभुज था, वो कोई भी त्रिभुज लीजिए आप, किसी भी त्रिभुज में अंतर्वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करने का फॉर्मूला था R is equal to del upon S, और ये सिर्फ राइट एंगल में होगा। राइट एंगल में होगा तो देखिए इन एक और दो इसको जोड़ के ए प्लस बी माइनस करना है सी को और डिवाइड करना है दो से। आया समझ में? हाँ ना, कुछ तो बोलिए। ये देखिए बेस, ये परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेनियस। तो base plus perpendicular minus hypotenuse upon two से क्या आ जाएगी अपनी इन रेडियस, किसकी, राइट एंगल ट्राइंगल में। ठीक है, तो राइट एंगल ट्राइंगल में जो अपन इन रेडियस ज्ञात करने का फॉर्मूला होगा वो होगा R is equal to A plus B minus C बटा दो। ये आया कहाँ से, ये आप जानने की कोशिश कीजिए क्यों। अपना सिंपल सा फंडा है, अपन कोई भी फॉर्मूला लिखेंगे तो उसको प्रूव जरूर करेंगे। तो देखिए इधर ध्यान दीजिए, मैं इसको समझाता हूँ, बहुत ही आसान है, आराम से समझ समझ में आएगा। मुझे बताइए, अभी अभी अपन सीख के आए हैं, अभी अभी जस्ट इस पहले वाले पॉइंट में मैंने आपको बताया था कि सर इन रेडियस का फॉर्मूला होगा, क्या होगा सर, डेल अपॉन एस। ठीक है, अब मुझे आप बताइए समकोण त्रिभुज का जो अपने किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है, एरिया ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है, वो सर क्या होता है? वो होता है सर एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई। तो यहाँ लिख देते हैं अपन एक बटा दो, आधार कितना है सर ए, ऊंचाई कितनी है सर बी। हाँ ना, कुछ तो बोलिए, याद हो रहा है, समझ में आ रहा है? ठीक है, समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, आप इसी तरह से पढ़ते रहिए। अब देखिए एस क्या होगा, एस यही होगा, इन तीनों को जोड़ के दो का भाग। एस का मतलब क्या होता है, त्रिभुज का पैरामीटर, मतलब अर्ध परिमाप, semi perimeter. Semi perimeter, perimeter क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग, तीनों भुजाएं कौन कौन सी, A plus B plus C. अब सेमी पेरीमीटर आधा कर दो तो A plus B plus C upon two, A plus B plus C upon two. इसको अपन अरेंज करके लिखते हैं, ये टू ऊपर चला जाएगा तो टू ए बी अपॉन ये टू यहाँ आ जाएगा, A plus B plus C. Two से टू नहीं काटना है, जहाँ काटना होगा अपने आप काटेंगे, बाकी यही रखना है ऐसे का ऐसे, ताकि आपको और इजी लगे। अब मुझे आप ये बताइए, पाइथागोरस थ्योरम पढ़ी? हाँ सर। तो पाइथागोरस थ्योरम में क्या होता है सर, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर किसके इक्वल आता है सर, सी के स्क्वायर के। क्या मैं अब इस A square plus B square की जगह ये लिख सकता हूँ? इधर ध्यान दीजिए, मैं यहाँ बता देता हूँ, इस A A square plus B square, देखिए ये ए ये ऐसा होता है ना, ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है sir, A square plus B square plus two A B. तो ये A square plus B square की जगह मैं ए ये वाला माइनस करके लिख देता हूँ, तो इसका मान आ जाएगा ए प्लस बी का square minus two A B बराबर सी स्क्वायर। अब मैं क्या करता हूँ, A plus B square minus इधर लेके आ जाता हूँ सी स्क्वायर वाला और टू ए बी अकेला रख देता हूँ। कुछ समझ में आ रहा है? टू ए बी की जगह अब अपन क्या रख सकते हैं सर, ये रख सकते हैं, रखिए।
Two A B, two A B की जगह अपन क्या रख सकते हैं, ए प्लस बी का square minus C square, two A plus B plus C. अब ध्यान दीजिए, एक बार प्लस एक बार माइनस, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं A plus B plus C, A plus B plus C minus का ये सी आ जाएगा और A plus B plus C upon two. ठीक है, ये A plus B plus C से पूरा कट गया, क्या बचा अपने पास में, ए प्लस बी प्लस ये माइनस का सी अपॉन टू। तो ये अपने समकोण त्रिभुज में इन रेडियस का फॉर्मूला आ गया। होप आपको मैंने अच्छी तरीके से समझाया होगा और अच्छे से समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया होगा तो आप वीडियो को वापस पीछे, पीछे करिए और आज वापस देखिए इसको, आपको और ज़्यादा समझ में आ जाएगा। यहाँ तक नोट कर लिया होगा, नहीं किया है तो कर लीजिए। अपन अपने नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट पॉइंट पर पढ़ते हैं, जो कि होगा एक्स सेंटर, बही केंद्र। बही केंद्र क्या होता है वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। बहुत हाई लेवल का पढ़ रहे हैं अपन। पहले, पहले पार्ट में भी आपको अच्छे से मज़ा आया होगा कि सर हमने ऐसा नहीं पढ़ा है, और दूसरे में भी आपको अच्छे से पढ़ा रहा हूँ। आप वीडियो को एंड तक देखोगे तो ही समझ में आएगा, बीच में छोड़ के गए तो नुकसान आपको ही है, नुकसान मेरे होने वाला नहीं है। ठीक है, अपन अब पढ़ेंगे बही केंद्र। तीसरा पॉइंट है अपने पास में बही केंद्र पर बनने वाला कोण, angle on X centre. X centre पर क्या एंगल बनता है, पहले उससे पहले समझना है कि एक्स सेंटर होता क्या है। तो देखिए एक्स सेंटर क्या होता है, ये एक ट्रायंगल है ए बी और सी। देखिए मैं क्या करता हूँ, इस एक्स सेंटर का मतलब होगा एक्स त्रिभुज के जो भी एक्सटीरियर एंगल है उससे बनने वाला क्या सेंटर, उससे बनने वाला जो सेंटर होगा उसे ही अपन एक्स सेंटर कहते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, ए बी को आगे बढ़ा देता हूँ, हाँ ये बढ़ा दिया, सी को भी मैंने आगे बढ़ा दिया। तो देखिए जब सी को मैंने पहली क्लास ली थी लाइन्स एंड एंगल की, तो मैंने आपको बताया था कि आगे बढ़ाने पर यहाँ जो एंगल बनता है ये वाला एक्स सेंटर होता है, एक्स एक्सटीरियर एंगल होता है और ये एक्सटीरियर एंगल होता है। तो एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR से जो भी अपना जो पॉइंट बनेगा उसको ही एक्स सेंटर कहते हैं। तो इसका ANGLE BISECTOR देखिए, यहाँ से मैं एक, एक ANGLE BISECTOR लेता हूँ और यहाँ से भी एक एंगल तो पहले तो देखिए एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR बी का और ये सी का एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR, यहाँ से इन ये ANGLE BISECTOR होगा इन सेंटर के लिए, ये भी मिलेगा जो ये क्या मिल जाएगा आई, ये क्या हो गया आई, और इसको मैं नाम दे देता हूँ पी। समझ में आ रहा है? एक्सटीरियर एंगल त्रिभुज की एक भुजा को बढ़ाया, यहाँ से एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR खींचा जो कि, और सी से भी एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR खींचा जो भी कहाँ मिल रहा है पी पर, बी से ANGLE BISECTOR खींचा और सी से ANGLE BISECTOR जो मिल रहा है वो इन सेंटर। ये तो मैं आपको पढ़ा के आया हूँ। अब मुझे बताइए यहाँ पर बनने वाला कोण कितना था? सर आपने बताया था ये होता है 90 degree plus half of A. हाँ सर याद आया, लास्ट जो अपने ANGLE BISECTOR पार्ट फर्स्ट पढ़ा था उसमें मैंने ये प्रूफ भी करवाया था। तो अब बताइए यहाँ पर एंगल बनने, यहाँ पर जो बनेगा वो कितना होगा? तो सर यहाँ पर बनेगा, ये प्लस में है तो ये बनेगा 90 degree minus half of A ये, और इस पी पॉइंट को जो बोलते हैं अपन इसको बोलते हैं एक्स सेंटर। क्या बोलते हैं? बही केंद्र। कभी नहीं पढ़ा होगा बही केंद्र, जिन्होंने पढ़ा है उसको प्रूफ नहीं आता होगा, ये फॉर्मूला ये, ये याद होगा लेकिन प्रूफ नहीं आता होगा। अब देखिए सर ये आपने ये तो बता दिया कि 90 degree minus 90 degree minus half of A by two होता है, लेकिन सर ये तो बताइए होता कैसे है? तो ये कैसे होता है ये मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए इधर ध्यान दीजिए, एक स्ट्रेट लाइन पर बनने वाला एंगल कितने डिग्री होता है ये आपको पता है, कितने डिग्री सर? 180। और एक स्ट्रेट लाइन पर कितने भी एंगल बना दो, कितने भी जितने चाहे उसका सम भी कितने डिग्री होता है 180। मान लो ये अल्फा है, ये बीटा है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ तो देखिए अल्फा प्लस बीटा कितने डिग्री हुआ सर? 180। मैं क्या करता हूँ इसका ANGLE BISECTOR लेता हूँ, इसका ANGLE BISECTOR तो ये कितना हुआ ये वाला सर अल्फा बाई टू, इसका ANGLE BISECTOR लिया तो ये कितना हुआ सर बीटा बाई टू। तो alpha plus beta by two कितने डिग्री होगा सर? 90 डिग्री। कैसे? इसमें भी दो का भाग दे दीजिए तो alpha by two beta by two कितने डिग्री हुआ सर? 90 डिग्री। तो यहाँ से आपको ये पता लग गया। तो देखिए यही देखिए एक लाइन दिख रही है सिंपल सी, ये एक स्ट्रेट लाइन पर बनने वाले एंगल, इस लाइन ये देखिए इसका ANGLE BISECTOR, इसका ANGLE BISECTOR. तो आप मुझे ये बताइए ये वाला एंगल, ये वाला एंगल क्या 90 डिग्री हुआ या नहीं हुआ? हाँ सर ये वाला एंगल 90 डिग्री हुआ, तो ये वाला 90 डिग्री, तो यहाँ पर भी ये 90 डिग्री, ये वाला 90 plus half of A by two है और ये वाला 90 minus half of A by two है। कैसे हुआ वो देखिए अभी समझाता हूँ। पहले आपको ये 90 डिग्री तो समझ में आया ना, कैसे हुआ 90 डिग्री?
ये वाला जब ANGLE BISECTOR एक स्ट्रेट लाइन पर एक ANGLE BISECTOR और एक एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR, तो दोनों के बीच में जो होगा वो 90 डिग्री होगा। इधर ध्यान दीजिए तो देखिए ये बी पी सी आई ये क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है, चतुर्भुज है और चतुर्भुज के चारों कोणों का ये कितने डिग्री होता है सर 360। तो देखिए angle B plus angle C, यहाँ से देखिए angle P plus angle C plus angle I कितने डिग्री होगा सर 360। बी कितना है सर, बी होगा 90, पी कितना है सर पता नहीं, सी कितना है सर 90, आई कितना है sir 90 degree plus half of A, ये 360, 90 90 180 और ये कितना हुआ 270। तो कोण P plus one upon two ये कितना हुआ 360 और तीनों को देंगे तो कितना हुआ 270। Angle P plus half of A by two ये कितना हुआ सर 90। पी यहाँ रख दो, इसको इधर भेज दो तो ये कितना हुआ ये, ये वाला आया प्रूफ। प्रूफ हमेशा करने की कोशिश करनी है। प्रूफ जब तक आपको प्रूफ समझ में नहीं आएगा तब तक आपको फॉर्मूले समझ में नहीं आएगा। फॉर्मूला रट लग के रट्टा मान लोगे, लेकिन वहाँ जाओगे और कुछ बीच में से क्वेश्चन पूछ दिया, मान लो उसने क्वेश्चन पूछ लिया कि A B P, A B C एक ट्राइंगल है जिसमें बी, बी से आई और सी को आई से मिलाने पर एक ANGLE BISECTOR पर मिलते हैं और एक ए बी भुजा को आगे बढ़ाने पर वो बी से पी एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR और सी से पी एक्सटीरियर ANGLE BISECTOR जहाँ पर भी मिलते हैं वो बही केंद्र हो गया। तो अब ये बही केंद्र का मान ना पूछ के वो पूछ ले कि आई बी पी कितना होगा, तो आप क्या बताओगे? तो पूरा प्रूफ पड़ा होगा तो सब आपको पता होगा कि वो 90 डिग्री होगा। अच्छे से अच्छे क्वेश्चन बनाएगा तो यहाँ दोनों से भी पूछ सकता है, ठीक है। तो आप इसको नोट कीजिए और अपन अपने आगे पढ़ते हैं। इस बही केंद्र, इस केंद्र, इस पॉइंट को सेंटर मानकर एक अपन सर्कल खींच सकते हैं, तो उस सर्कल की रेडियस क्या होगी वो भी मैं आपको बताता हूँ। और फिर लास्ट वाला पॉइंट पढ़ेंगे आज का, जो कि बहुत ही मज़ेदार पॉइंट होगा, जो आपने कभी नहीं पढ़ा होगा और इवन कुछ बच्चों के दिमाग में वो वाला क्वेश्चन आने लग गया होगा या आया होगा तो उनको कभी किसी ने नहीं बताया होगा, बताया होगा तो उनको पता नहीं होगा। तो अपन बोलते हैं रेडियस ऑफ एक्स सेंटर, कौन सा पॉइंट है अपना, चौथा या पांचवा जो भी है। तो बहि केंद्र, बहिवृत्त की त्रिज्या, किसकी, बहिवृत्त की त्रिज्या, radius of X centre, radius of X circle, ठीक है। क्या होगी, ध्यान दीजिए इधर, ये होता है R two is equal to del upon S minus B.
या R one is equal to del upon S minus A, या R three is equal to del upon S minus C. ये होती है अपनी एक्स सेंटर की, एक्स सर्कल की रेडियस। तो कैसे ज्ञात करेंगे, इधर ध्यान दीजिए। देखिए देखिए ये एक ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है, ध्यान दीजिए इधर एक ट्रायंगल है जिसकी भुजा को मैंने एक आगे बढ़ा दिया, जिसकी भुजा को मैंने आगे बढ़ा दिया। ये ए, यहाँ मैं दे देता हूँ बी, यहाँ दे देता हूँ ए और यहाँ दे देता हूँ सी। ए बी सी एक ट्रायंगल है, ठीक है, जहाँ से सी का ANGLE BISECOR, सी का एक्सटीरियर ANGLE BISECOR और ए का एक्सटीरियर ANGLE BISECOR जहाँ पर भी मिल रहे हैं वो होता है एक्स सेंटर। और इस पॉइंट को, इस पॉइंट को सेंटर मानकर एक ऐसा सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं जो यहाँ से इक्वल डिस्टेंस पर होगा। तो देखिए ये वाला मैं एक ड्रॉ करना चाह रहा हूँ, ये वाला, ये एक सर्कल मैंने ड्रॉ किया है। तो ये एक सर्कल, जो ये सर्कल होगा इसको बोलते हैं बहिर्वृत्त। क्या बोलते हैं? बहिर्वृत्त। तो यहाँ पर जो एंगल बनता है वो मैंने आपको बता दिया था कितना होता है sir, 90 degree minus half of A, ठीक है, ये मैंने बता दिया था। अब मैं इसकी जो यहाँ से यहाँ तक की रेडियस लेना चाह रहा हूँ, ये वाली रेडियस है ये सर are to, यहाँ से यहाँ तक ये सेम है तो यहाँ से यहाँ तक भी ये सेम होगी, ये भी are to, और यहाँ से यहाँ तक ये रेडियस भी कितनी होगी are to. अब देखिए, अब बात है समझने की, तो इसको प्रूव कैसे करेंगे। मैं बी से पी को मिला रहा हूँ, मैंने क्या किया, बी से पी को मिलाया, बी से पी को मिलाया तो देखिए बी से पी को मिलाया तो देखिए कौन कौन से ट्राइंगल बने। एक तो बना बी सी पी, एक बना बी ए पी और एक बना ए सी पी, और टोटल ये तीन ट्राइंगल बने, और चौथा बना ए बी सी। इसका तो अपन को एरिया फाइंड करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले वाले देखते हैं, इस वाले में आपको एक छोटा सा पॉइंट बताता हूँ, ध्यान रखिए। आप मुझे ये बताइए, ये एक एक्यूट एंगल ट्राइंगल है, क्या है, एक एक्यूट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है, और ये एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल है। ये क्या है, ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल है। ध्यान रखना, बहुत ही अच्छा पॉइंट है, का, काफ़ी लोगों को नहीं आता है ये पॉइंट, ध्यान रख लिए। एक्यूट एंगल ट्राइंगल में त्रिभुज की जो हाइट होगी, जो ट्राइंगल की हाइट होगी, त्रिभुज की जो ऊंचाई होगी, वो यहाँ पर डाला हुआ एक परपेंडिकुलर होगा। तो जो त्रिभुज की हाइट होती है वो अंदर होती है। एक्यूट एंगल में त्रिभुज की जो हाइट होती है वो कहाँ होती है, अंदर। लेकिन ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल में अपन हाइट यहाँ ड्रॉ नहीं कर सकते।
ऑब्ट्यूज एंगल में ट्रायंगल की जो हाइट होती है वो सी से बी को बढ़ाने पर इस वाले वर्टेक्स से बाहर की ओर खींची गई 90 डिग्री जहाँ पर भी बनाएगा वो उसकी क्या हो जाएगी, हाइट हो जाएगी। तो बहुत ही अच्छा पॉइंट है, काफ़ी लोगों को नहीं आता। याद रखना एक्यूट एंगल ट्रायंगल में त्रिभुज की जो हाइट होगी वो अंदर होगी, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल में त्रिभुज की जो हाइट होगी वो त्रिभुज से बाहर होगी। ठीक है, अब प्रूव करते हैं, इसलिए बताया क्योंकि इसमें आएगा, और जब मैं बताता फिर तो बोलते सर ये हाइट कहाँ से आई। तो देखिए ध्यान रखिए, इस साइड देखिए ये वाला एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल बना, ये वाला, ये देखिए बी आई सी। तो मैंने बताया इस पूजा को बाहर बढ़ाया तो ये इसकी अब क्या हो जाएगी, हाँ सर अब समझ में आया कि ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल में हाइट जो होती है वो बाहर होती है, तो are to जो होगी वो इसकी हाइट होगी। और देखिए कोई बोल रहा होगा सर मैं यहाँ पर कोई भी पॉइंट ले लूँ टी, तो बी टी आधार क्यों नहीं लिया? बी टी आधार इसलिए नहीं लेंगे, क्यों? क्योंकि अपन को तो हाइट ये वाली चाहिए और हाइट वापस अपने को तो हाइट तो ये are to चाहिए, लेकिन अपन को जो ए के सामने ये ए है, बी के सामने ये बी है, सी के सामने ये सी है, तो अपन को बेस ए लेना है। क्या लेना है? बेस ए लेना है। अपन यहाँ बेस ए लेंगे, लेकिन या तो बी टी लेने पर, बी टी बी लेने पर जो बेस होगा वो बी टी हो जाएगा, ए नहीं हो जाएगा, इसलिए मैंने बी टी नहीं लिया है, मैं ले रहा हूँ बी सी पी। तो triangle area of B C T, फिर क्या करता हूँ मैं, फिर ये दूसरा वाला ट्रायंगल लेता हूँ, ये वाला, ये वाला ट्रायंगल देखिए बी ए पी, ए क्या हो गया, एरिया कितना हो जाएगा बी ए पी। फिर मैं इसमें से देखिए, देखिए इधर ध्यान दीजिए, सब, सब नोटिस कीजिए इस बोर्ड पर, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल दोनों आ गया। इसमें से मैं अभी ये वाला ट्रायंगल ए सी पी, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला माइनस कर दूँ तो क्या अपने पास में ए बी सी का क्षेत्रफल बचेगा कि नहीं बचेगा? हाँ सर बचेगा। ध्यान रखिए पहला वाला दूसरे वाले को जोड़ा और तीसरे वाले को मैं माइनस कर देता हूँ, कौन से? ब्लू वाले को। तो ब्लू वाला कौन सा है सर? एरिया ऑफ त्रिभुज A C A P C, A P P C, तो किसमें बराबर आ जाएगा? एरिया ऑफ किसके बराबर जाएगा? ए बी सी के, area of triangle A B C के। समझ में आ रहा है? हाँ ना कुछ तो बोलिए, जहाँ पर भी बैठे हो हाँ ना कुछ भी बोलना है ताकि मुझे पता लगे कि हाँ आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ तक आपको पूरा समझ में आ गया होगा। अब देखिए, अब देखिए मैंने क्या लिखा था, बी सी पी लिखना था, सॉरी, ठीक है। तो यहाँ से बी सी पी का एरिया क्या होगा, बी सी पी का जो एरिया होगा देखिए यहाँ से ये ए, तो देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई, तो एक बटा दो आधार कितना है सर ए, हाइट कितनी होगी ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल की सर are to, फिर प्लस करना है। फिर यहाँ देखिए A B A P one upon two, height कितनी होगी, हाइट तो are to होगी लेकिन बेस कितना होगा सर आधार, सी होगा और यहाँ कितना होगा सर इंटू are to. फिर माइनस किसको करना है, माइनस करना है ए सी पी को। तो इसकी देखिए ये बेस कितना हो गया, बेस हो गया बी और हाइट कितनी होगी सर are to और डेल। ठीक है, थोड़ा जूम करके देख लेना, बाकी मैं बोल रहा हूँ बोलने पर ध्यान, बोल सुनने पर ध्यान दीजिए, लिखा हुआ काम नहीं आएगा, सुनने पर ध्यान दीजिए, सुना हुआ बहुत काम आएगा। अब देखिए यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है सर, यहाँ से are to common आ रही है। क्या कॉमन आ रही है sir, R two. R two common आई तो यहाँ कितना बचा सर, यहाँ बचा ए बाई टू, यहाँ कितना बचा सर सी बाई टू, यहाँ कितना बचा sir minus B by two और यहाँ कितना बचा डेल्टा। अब मैं कुछ खेल खेलना खेलना चाह रहा हूँ, इस मैथ्स के साथ मैं कुछ खेल खेल रहा हूँ, उस खेल को आप समझ लिए क्या खेल है। मैं करता हूँ ए बाई टू, मैं करता हूँ सी बाई टू, ये ऐसा का ऐसा। अब मैं माइनस है तो मैं क्या करता हूँ, प्लस बी बाई टू को तो जोड़ रहा हूँ और माइनस बी बाई टू को घटा रहा हूँ और बी बाई टू को ऐसा का ऐसा ही रख दिया। मैंने क्या किया, अपनी तरफ से बी बाई टू जोड़ा और अपनी तरफ से ही बी बाई टू को घटाया। ठीक है, मैंने क्या किया है, अपनी तरफ से ही बी बाई टू को जोड़ा है, अपनी तरफ से ही बी बाई टू को घटाया है और ये माइनस का बी बाई टू ऐसा का ऐसा रखा है। अब ध्यान दीजिए ये are to हो गया, देखिए ये कितना हो गया सर, ये हो गया ए प्लस, यहाँ से A plus C plus two B upon two और ये minus B by two minus B by two मिलके कितना बनाया सर बी। क्या आपको पता है A plus B plus C upon two कितना होता है सर, ये होता है एस और ये माइनस बी, ये हो गया डेल्टा। तो यहाँ से अपना कंक्लूजन निकला कि are to बराबर कितना आया, del upon S minus B. तो ये मैंने प्रूफ बता दिया है आपको, आप इसको एक मिनट आराम से नोट कीजिए, समझ में नहीं आए तो वीडियो को वापस पीछे करके देखिए इसको, कहीं पर भी समझ में नहीं आए तो उसको ज़्यादा फोकस कीजिए, बहुत ही अच्छा है। यहाँ तक आज तक कहीं किसी ने क्वेश्चन पूछा नहीं है, जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ रहा है यहाँ से क्वेश्चन भी आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो देखिए और अपने फिर अपन पांचवें पॉइंट पर पढ़ते हैं, पांचवें पॉइंट पर पढ़ते हैं कि पांचवा पॉइंट क्या होगा वो देखिए, आप नोट कीजिए इसको, नोट कर लिया होगा आपने और आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अपन अपन पढ़ते हैं पांचवा पॉइंट। पांचवा पॉइंट क्या कहता है वो ध्यान रखिए इसमें। देखिए पांचवा पॉइंट बहुत ही मज़ेदार मज़ेदार पॉइंट है जो कि सिर्फ समझने पे बेस है और वो एक ऐसा टॉपिक है जहाँ जहाँ दिमाग, बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन घूमता है कि ये ऐसा क्यों होता है। ये आपको बहुत समझना आवश्यक है, वास्तव में देखना है आपको ऐसा होता क्यों है, वो मैं समझा रहा हूँ क्यों होता है ऐसा, वो देखिए। क्या आपके दिमाग में ऐसा कभी क्वेश्चन आया है कि ये ए बी सी है, ये ए, ये बी, ये सी, ये ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसमें ए का ANGLE BISECTOR, ए का ANGLE BISECTOR ए डी है, बी का ANGLE BISECTOR बी है, सी का ANGLE BISECTOR सी एफ है। ठीक है, है आपका क्वेश्चन। अब सर ये तो बना दिया, आप बार बार बना रहे हो, जो तीनों मिलते हैं वो क्या होते हैं, इन सेंटर। लेकिन क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि त्रिभुज में तीनों ANGLE BISECTOR, ये तीनों ANGLE BISECTOR एक ही पॉइंट पर क्यों मिलते हैं? क्या आपके दिमाग में कभी ऐसा क्वेश्चन आया? नहीं आया ना, तो कोई बात नहीं, मेरे आया है, मैं इसको करवा देता हूँ। अब देखिए, जब मैंने इसको थोड़ा सा सोचा कि यार ऐसा क्यों हुआ, देखिए ये ए, ये बी, ये सी, ए के सामने ए, बी के सामने बी, सी के सामने सी। आप बताइए ये वाला ANGLE BISECTOR यहाँ हो गया, ये वाला ANGLE BISECTOR यहाँ हो गया, तो तीसरा आप ये थोड़ा सा सोचने की कोशिश कीजिए क्यों, क्यों हुआ ऐसा, ये ए यहाँ से क्यों नहीं गुजरा, ये ए यहाँ पे यहाँ से होकर भी तो जा सकता था, ये यहाँ के होकर, यहाँ होकर भी जा सकता है, ऐसा आखिर में क्यों हुआ कि ये इस ए को यहाँ से ही पास होना पड़ा, तो तीनों ही एक बिंदु पर क्यों मिलते हैं, ये आपका सवाल है। तो देखिए इसको प्रूव करना है, सिर्फ समझने का है, इसमें लिखने का कुछ नहीं है। देखिए मैं क्या करता हूँ, मैं इसको एक सर्कल ड्रॉ करता हूँ यहाँ से, ये मैंने सर्कल ड्रॉ किया, ये मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया यहाँ से यहाँ तक, ये मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया। अब बताइए सर्कल की कुछ ना कुछ तो रेडियस होगी, ये सर्कल की रेडियस तो होगी, इसको मैंने आर दिया तो ये भी सर्कल की रेडियस होगी, ये भी सर्कल की रेडियस होगी। आपको ये बताना है कि तीसरा ANGLE BISECTOR इसी पास, इसी पॉइंट से पास होकर क्यों जाता है। तो देखिए ध्यान रखिए, इधर इस बोर्ड की तरफ ध्यान रखिए, मुझे आप यह बताइए क्या सर्कल की तीनों रेडियस बराबर होती है? हाँ सर, तीनों रेडियस बराबर होती है। आप आगे जाओगे सर्कल में ये पढ़ोगे कि किसी भी पॉइंट से, किसी भी पॉइंट से सर्कल पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई भी बराबर होती है। क्या बताएँ मैंने, किसी बाह्य बिंदु से इस, अ, सर्कल पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ बराबर होती है। अ, मतलब बाहर कोई पॉइंट है उससे अपन सर्कल पर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो वो बराबर होती है। तो बताइए ये वाली जो है ये किसके बराबर होगी सर? बी एफ के। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ से भी बी पॉइंट से डी पर एक टेंजेंट खींची है, बी से एफ पर एक टेंजेंट खींची है, तो बी और डी किसके बराबर होगा? बी एफ के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि कैसी है? टेंजेंट है, स्पर्श रेखाएं हैं। अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए, ये देखिए इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले B F I triangle, triangle B F I व ट्रायंगल बी डी आई, दोनों में देखिए बी डी बी एफ के बराबर होगा। क्यों? टेंजेंट है। आप मुझे बताइए क्या I F और I D ये भी बराबर होगा? हाँ सर, ये भी बरा-, बराबर होगा। क्यों? क्योंकि कैसी है? Same radius of same circle, of same circle, एक ही वृत्त की त्रिज्या है, तो एक ही वृत्त की त्रिज्या तो समान होती है। हाँ सर। अब मुझे बताइए दो भुजाएं बराबर हो गई तो ये क्या बी आई कॉमन होने के कारण बराबर हुई या नहीं हुई? ये दोनों में कॉमन आ रही है, इस वाले ट्रायंगल में भी कॉमन आ रही है, इस वाले में भी कॉमन आ रही है, तो बी आई बराबर बी आई कैसी साइड है? Common side. नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा होगा जब तीनों ही बराबर हो S S S S S congruency से, एस एस सर्वांग समता से हम ये कह सकते हैं सी पी सी टी लगा के corresponding parts of congruence triangle, सभी सर्वांगसम त्रिभुजों के सभी सर्व जो सर्वांगसम भाग जो भाग होते हैं, समरूप भाग, वो बराबर होते हैं। इसका मतलब ये बी आई जो होगी वो इसी पॉइंट से पास होगी, इस पॉइंट से ही मिलेगी। तो ये तीनों ANGLE BISECTOR एक ही बिंदु पर क्यों मिलते हैं ये आपको समझ में अच्छी तरह से आ गया होगा। ठीक है, तो मैंने आपको पूरी तरीके से आज जितने भी पॉइंट बताए हैं वो इस ANGLE BISECTOR के पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड इनफ है, उससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। तो थैंक यू वेरी मच। आगे अपन पढ़ेंगे ग्रेविटी सेंटर, जो कि अपना नेक्स्ट पार्ट आएगा ज्योमेट्री का। ज्योमेट्री के पांच पार्ट आ चुके हैं, अब चार पार्ट आ चुके हैं, पांचवा मैं अपलोड कर दूंगा पूरा। जिसने भी पहले के चार पार्ट्स नहीं देखे वो पहले चार पार्ट्स देख के आएगा, उसके बाद पांचवा देखेगा तो ही पांचवा समझ में आएगा, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। और आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।